हिमाचल यूथ कॉंग्रेस ने केंद्र सरकार पर चुनाव के वक्त विपक्षी दलों के अकाउंट फ्रीज करने का आरोप लगाया है। इस दौरा निगम भंडारी ने केंद्र सरकार पर इलेक्टोरल बॉंड के माध्यम से अब तक के सबसे बड़े भ्रष्टाचार को अन्जाम देने का धी आरोप लगाया। सरकार से भारतिय जन्ता पार्टी के नेताओं ने चंदा वसूली किया। आप खुश समझते हैं कि यह जो महौल यह जो इलेक्टरोल बॉंड का जो मुद्दा है आज पूरे के पूरे देश में गर्माया हुआ है। और इस मुद्दे के उजागर होने के बाद कहीं न कहीं भारतिय जन्ता पार्टी आज बैक फूट में आपको दिख रही है। स्प्रिम कोड का भी हम दन्यवाद करना चाहेंगे कि उन्होंने इतना बड़ा जो एक जो इतना बड़ा इसको हम कह सकते कि आज तक का सबसे बड़ा बरस्टा चार जो भारतिय जन्ता पार्टी ने शुरू किया है इसका खुलासा कहीं न कहीं स्प्रिम कोड के दोबारा कि इलक्टोर बॉन के नाम पर हफ्ता वुसूली करने वाली सकार ने दुनिया का सबसे बड़ा बरश्टचार किया है। एक तरफ कहीं न कहीं युवा परिशान है, उनको रोजगार नहीं मिल रहा, महेंगाई डे वाए डे बढ़ती जा रही है और ऐसे में क्रोडो रुपे का जो परचार किया जा रहा है। दूसरी तरफ से चंदा लिया। ED, ID, ED, IT, CBI जैसे जांच एजनसियां जो उच जांच एजनसियां थी, मानिया नरंदर मोदी जी की वसूली एजन्ट बन कर काम कर रही है। जो कभी देश के उच संसान हुआ करते थे, वो अब बाजपा के हथियार के रूप में काम कर रहे हैं। जिसका हिमाचल प्रदेश युवा कॉंग्रस पुर जोर विरोध करती है। मैं कहना चाहूँगा सरकारी तंतर को पूरी तरीके से मैं जिजक नहीं करूँगा। मुझे पता है कि भी आज जो भी देश में, जो भी संगठन है, जो भी विपक्षी संगठन है, जो भी व्यक्ती इस सरकार के किलाफ अवाज उठा रहा है, उसकी अवाज को दवाने का काम किया जा रहा है. मैं साब तोर पर बताना चाहूँगा सरकारी तंतर को पूरी तरह संगठित बस्टाचार में जोंग देने वाले नरंदर मोधी जी देश के पहले प्रदानमंतरी है आज देश में हपता वसूली सरकार ED, CBI, IT जैसे परमुक्ष संस्तानों को अपने राजनितिक स्वार्थ के लिए खुले हाम इस्तिमाल कर रही है इसका एक्जांपल जीता जाकता एक्जांपल पिछले कल देखा किस परकार से चुनावों के नजदीक देश के राजदानी के मुख्या मंतरी को बारती जनता पार्टी की सरकार के जो ये एजनसियां है ED, IT, CBI के दवारा किस परकार से इनको एरस्ट किया गया जो कहीं न कहीं लोगतंतर की खुली हत्या है आपने सुना होगा चुनावों के समय या अक्सर मान्या प्रदान मंतरी नरंदर मोदी जी कहा करते हैं ना खाऊंगा ना खाने दूँगा पर अब उल्टा हो चुका है अब बन गया है मुझे जम के खिलाओगे तभी खाने दूँगा नहीं तो ED, CBI और IT गर पर बेज दूँगा जो विपक्षी नेता जुक और भिक नहीं सकता जो विपक्षी नेता जुक और भिक नहीं सकता उनको जेल में डाला जा रहा है और जो जुक और भिक रहे हैं उनको बाचपा की वाशिंग मशीन में डाल कर दुलाई के बाद इमानदारी का सर्टिफिकेट दिया जा रहा है आपने देखा किस परकार से पिछले दिनों जो हमारे विदायक थे कॉंग्रिस पार्टी के विदायक उन पे किस परकार से बारति जनता पार्टी की सरकार के दवारा उन पे दवाब बनाया गया और कहीं ना कहीं उन पे दवाब बनाया गया कि वो कहीं ना कहीं यहां से छो साथी साथ आपने देखा साथी साथ एक तरफ लूट गसूट का पैसा इकटा कर चुनावों में जोग दिया जाएगा दूसरी तरफ चुनावों में एक महीने पहले देश के सबसे बड़े जो आज का परमुक जो एक अजंडा है देश के सबसे बड़े विपक्षी पार्टी का चाहे कॉंग्रेस पार्टी की बात करें साथ में युवा संगटन हमारा युवा कॉंग्रेस की बात करें एन्सवे की बात करें उनके अकाउंट को फ्रीज किया गया है तो हम इसका भी पुर्जोर विरोध करते हैं साथी साथ मैं बिछले दिनों जिस परकार से आपने द पूरा किया शिम्ला से कैमरामैन युगमार्ग टीवी